एक और question है, बिल्कुल similar जैसे कि हमने पहले वे भी कराया है, इसमें भी आपको 28th term बतानी है, वो भी last से, तो जैसे कि अभी बताया है, इसको भी पल्टा दो आप, तो solution, आप arithmetic progression को reverse लिख दीजिए, तो 253 पहले लिखा जाएगा, उसके बाद 100, 100, 100, और फिर आपका आएगा 13, फिर आएगा 8, फिर आएगा 3, तो इस case में जो first term बन जाएगी, वो बन जाएगी 253, common difference, common difference, किसी भी दो से निकाल लो, 8 minus 13 करोगे आप, आगे वाले में से पिछला, तो 8 minus 13 करते हैं, तो आता है आपका minus का 5, और आपको a 20 निकालना है, इसके accordingly वो आगे से गिनावा माना जाएगा, तो a 20 मतलब कि आपका first term, plus n minus 1 into d, n minus 20, minus 1 into d, यानिकी minus 5, तो यहाँ पर बनेगा 253, और plus 19, multiplied में minus के 5, और अगर आप इसको करते हैं आगे solve, तो 253, प्लस यह हो जाएगा, आपका minus के 95, bracket में रखते हैं इसको, और अगर आपको इसको false करते हैं पूरा, तो 158, तो 158 जो है, वो आपकी पीछे से 20 term होगी, यह आपका answer हो जाएगा.